बाढ़ नियंत्रण, इसका एक पूरा डिपार्टमेंट होता है और दिल्ली में एक अपेक्स बॉडी है। अपेक्स बॉडी हमेशा बाढ़ के समय आने से पहले उसकी मीटिंग होती है। वैज्ञानिक रूप से मौसम का जायजा लिया जाता है, कब कितनी बारिश हो सकती है, कितनी नदी बढ़ सकती है। क्योंकि ये लोग इतना मूर्खों की तरह बात कर रहे हैं arvindkejriwal, कहेंगे कि हम पढ़े लिखे हैं, लेकिन बोलेंगे दिल्ली में बारिश नहीं हुई फिर पानी कैसे बढ़ा। पढ़ लिए होते, यमुना जी यमुनोत्री से आती हैं, अगर इस दौरान कहीं भी बारिश होती है तो पानी भर सकता है। ये बार-बार कहते हैं हथनी कुंड को, हथनी कुंड पे पानी रोको। arvindkejriwal अगर आपकी ताकत है तो वजीराबाद बैराज पे पानी रोक लो ना। जैसे हथनी कुंड बैराज है वैसे ही, अ, वजीराबाद बैराज है। तो बैराज पे पानी तब रोका जा सकता है और छोड़ा जा सकता है जब पानी कम होता है। पानी जब ज्यादा हो तो कोई बैराज नहीं रोक सकता उसको। लेकिन पता नहीं इन मूर्खों को कौन समझाए। ऐसी स्थिति में <clears throat> जो साजिश नजर आती है, जो अकर्मण्यता, निकम्मापन नजर आता है, दो साल से अपेक्स बॉडी की मीटिंग नहीं हुई है। क्या अपेक्स बॉडी की मीटिंग करके पहले से आप तैयारी नहीं कर सकते थे? कर सकते थे, लेकिन तब न करते जब आपको दिल्ली की जनता को बचाने का नियत होता। एनडीआरएफ बचाएगी, अमित शाह जी बचाएंगे, नरेंद्र मोदी जी बचाएंगे, लेकिन हम सिर्फ दूसरों पे दोष लगाएंगे। तो ये सारी जो उनकी मूर्खता और निकम्मेपन की जो कलई खुल चुकी है वो दिल्ली की जनता के सामने है। हम सब बहुत परेशान हैं। कल हमने यमुना जी का दौरा किया, पानी घट रहा है, तेजी से घट रहा है, लेकिन जो लोगों का नुकसान हुआ है आर्थिक, उनका क्या होगा? जब हमने सवाल उठाए तब चार पांच घंटे आनन फानन में जल्दी से मीटिंग करके और दस हजार रुपये प्रति घर दिया। अरे दस हजार रुपया प्रति घर का मतलब हजार, पंद्रह सौ, दो हजार रुपया प्रति व्यक्ति हुआ। आप मजाक कर रहे हैं, जले पे नमक छिड़क रहे हैं arvindkejriwal जी। कम से कम मुआवजा मिनिमम पचास हजार से लेके पांच लाख रुपए तक का होना चाहिए, तब जाकर के ये आर्थिक नुकसान जो हुआ है उसमें उनको राहत दी जा सकती है।